Hello friends, welcome back to my channel. Hope आप अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। और हमारा चैनल, आपका चैनल, हमारा चैनल देख रहे होंगे जिसका नाम है लाइफ विद rekha sharma। मेरा नाम है rekha sharma।
हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको बताने जा रही हूँ कि जो सब्ज़ी होती है बची हुई उसका आप कैसे यूज़ करें। तो अब उस जो सब्ज़ी आपने ली है उसको बड़े बाउल में डाल लीजिए। उसमें प्याज, अदरक, हरी हरी मिर्च, धनिया डाल के और इसमें बेसन बड़ा चम्मच डाल दीजिए और इन सबको अच्छी तरह मिला लीजिए। अच्छी तरह मिला के देखिए, ये आपका ऐसा मसाला बन जाएगा। पूरी अच्छी तरह मिलाना है और ऐसे बिल्कुल मैश कर देना। फिर ऐसे लोई लेकर उसमें इस मसाले को अच्छी तरह भर दीजिए और अच्छी तरह भर भर के इसका आप बड़ा अच्छा सा परांठा बना लीजिए। देखिए फिर फ्रेंड्स, इस मट इस सब के परांठे बना लीजिए। आप ऐसे परांठे बनाएँगे तो आप देखेंगे आपकी सब्जी भी यूज़ हो गई और परांठा भी इतना अच्छा बन गया। देखिए फ्रेंड्स, कितना प्यारा परांठा बन रहा है। तो आप ऐसे अपनी सब्जी भी यूज़। तो फ्रेंड्स देखिए आपके कितने प्यारे परांठे बन गए हैं। तो आप जो भी सब्जी बचे, बच्चे नहीं खाते सब्जियाँ, तो आप ऐसे उसको भर के उसमें मसाले वगैरह और बेसन का यूज़ कर कुर के उसको अच्छी तरह मैश कर दीजिए, उसमें पता ही नहीं चलेगा वो सब्जियाँ। और बनाइए, कितने अच्छे लग रहे हैं ना फ्रेंड्स, कितने अच्छे। दूसरा तरीका ये है फ्रेंड्स, sooji लीजिए, sooji में एक चम्मच बड़ा दही डाल दीजिए और उसमें नमक डाल दीजिए और इसको आप रेस्ट के लिए रख दीजिए। फ्रेंड्स 10 मिनट की रेस्ट के बाद ये हमारी sooji जिसमें हमने दही मिला के रखा है वो हो गया है। देखिए इतना पेस्ट आपका ऐसा हो ना बहुत पतला हो ना बहुत गाढ़ा हो। देख लीजिए, आप देख रहे हैं कैसा लग रहा है, ऐसा हो। जब फ्रेंड्स आप बनाने लगे तो इस बैटर में आपने लास्ट में आधा चम्मच बेकिंग पाउडर डालना है और एक चुटकी बेकिंग सोडा इसमें आपने मिला देना है और इसको अच्छी तरह आपने अच्छी तरह मिला के मिला देना है। अच्छी तरह घोल लीजिए इसको और मिला दीजिए। ये बैटर अच्छी तरह हो जाए, बिल्कुल स्मूथ बैटर बनना चाहिए, तो आपका ये तैयार है। फ्रेंड्स फिर ऑयल डाल दो और बैटर को ऐसे इसमें पलट दो। 2-3 बड़े-बड़े स्पून आपने डाल लेने हैं और फिर उसके बाद ये बच जो वो मैश किया हुआ था ना, सब्जियों का, जो बची हुई सब्जियों का मैश करके जो रखा था उसको हम इस पे अच्छी तरह फैला देंगे। फैला के हम इसको अच्छी तरह करके इसके ऊपर फिर हम बैटर को डाल देंगे और अच्छी तरह इसको बनने देंगे हम। और फिर इसमें ऑयल डाल के ऑयल ऑयल डाल देंगे और फिर इसको पलट देंगे। और इस तरह आपका फ्रेंड्स बन गया ये नया नाश्ता जो आप बनाओ और खाओ, बहुत स्वादिष्ट लगता है फ्रेंड्स, बहुत ही प्यारा। हेलो फ्रेंड्स, कैसी लगी मेरी दोनों रेसिपी आपको कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। इसी के साथ मैं ये ब्लॉग समाप्त करती हूँ friends. Bye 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 bye. और मैं अब अगले ब्लॉग में फिर आपसे मिलूंगी, तब तक के लिए बाय बाय।